आज मैं आपको उन दो लाख लोगों के mindset के बारे में बताऊंगी जो cat का exam लिखते हैं November के आखरी Sunday के दिन जब आप test center में बैठे होगे या तो panic आपको control करेगा या आप panic को control करोगे और उन दोनों मेंसे क्या situation pan out करेगी वो इस चीज़ पर depend करेगा कि आपका mindset कैसा है आने वाले दिनों में Hi everyone and welcome back to the channel किसी ने बिल्कुल सही कहा है कि cat का exam aptitude का exam नहीं mindset का exam है आप आने वाले दिनों में किस तरह से अपने mindset को build करते हो वो determine करेगा कि exam day पे आप कौन से mindset के साथ उस exam को लिखते हो तो let me take you a few years back in the memory lane जब मैंने cat का exam लिखा था in 2017 उस समय मेरा mindset कैसा था उस दिन पे ताकि आज advanced में जानते हुए आप अपनी preparation को tweak कर पाओ तो exam से जस्ट एक दिन पहले ना हमें ऐसी anxiety होनी शुरू होती है जिसका कोई सिर पैर नहीं होता उसका example देने के लिए मैं ऐसी चीज़ों के बारे में वरी कर रही थी और शायद आप में से कुछ लोग अभी से ही वरी कर रहे होंगे जो मेरे control में ही नहीं थी तो exam से एक दिन पहले मेरे पापा ने मुझे ये suggestion दिया कि जलंधर में जहां मैं रहती हूँ वह एक ही तो test center है तो he was like let's go to the test center हम test center देख के आ जाते हैं कि कितनी दूर है तो मैं ये भी पता लग जाएगा कि तो मगले दिन कहां exam देने वाली हो तो you will feel much more comfortable तो हम निकल पड़े हमने जाकर के test center देखा मैंने देखा कि घर से पास ही है कोई railway crossing भी नहीं आता रास्ते में तो कोई problem नहीं होने वाली है I'll reach on time लेकिन क्या ये जानने के बावजूद क्या उस uncertainty को certain बनाने के बावजूद क्या मैं उस दिन शांती से सो पाई थी The answer is no ये incident मैं आपको इसलिए सुना रही हूँ Because आप में से भी ना बहुत सारे लोग आने वाले दिनों में ये तो क्या वाले सवालों के जवाब ढूणने में बहुत time waste करोगे आप यही सोचोगे अगर ये हो गया तो क्या अगर वो हो गया तो क्या और वो चीज़ें आपके control में नहीं है No matter आप कितने भी ऐसे तो क्या वाले uncertain questions का answer ढूणने की कोशिश करो It is the truth कि आप हर चीज़ को certain नहीं बना सकते और क्यूंकि आप हर चीज़ को certain नहीं बना सकते What you need is trust Trust ना बहुत ही प्यारी चीज़ होती है देखो जिन चीज़ों को आप naturally trust करते हो तो कितना आपका burden कम करती है जैसे जब आप रात को सोने जाते हो आप trust करते हो कि अगले दिन सूरज खुद बखुद निकल आएगा इस चीज़ का burden नहीं लेते हर रात को कि अगर सूरज नहीं निकला तो क्या Just because आप उसे trust करते हो आपको उस चीज़ का burden लेने की जरूरत नहीं होती Same way आपकी preparation journey में जिन variables पर आप control कर सकते हो उनके उपर ध्यान दो और जिन variables को आप control नहीं कर सकते हो उनमें थोड़ा trust दिखाओ कि अगर आपने मेहनत की है तो result भी जरूर आएगा Second instance है बिल्कुल ही next day का जब मैंने exam देना था और उस exam को देते समय जो panic setting करता है वो इस चीज़ की वज़ा से करता है क्योंकि आपके आज़ पास हजारों और बच्चे होता है आपने जब mocks दी होंगे जादा से साथ आप अपने घर पे बैठे होगे या फिर के test center में जाके 10-20 लोगों के बीच में mock दिया होगा लेकिन imagine किती सारी rows किती सारी columns और भर भर के लोग जैसे call center में बैठे होते हैं वैसे test center में exam दे रहे हो ऐसी situation में अच्छे अच्छों का mindset बिगड़ आता है which is why मेरी ममा ने मुझे एक example सुना के test center में भेजा था जो मुझे आज भी याद है she told कि जब उनकी job की selection थी तो she was going for a typewriter का assistant का job so typewriting के interview के अंदर एक ऐसा ही बहुत बड़ा test center होता है और उसमें बहुत सारे लोग इकठे typewriting कर रहे होते है तो बहुत ही उँची आवाज आती है किसी और को मत देखना because वो आवाज तुमें इस चीज से डराएगी कि शायद तुम पीछे रह गए हो same चीज test center में भी हुई test center में क्योंकि सब लोग अपना mouse यूज करके click कर रहे होते हैं answer mark करने के लिए तो बहुत panic set करने वाला mode हो जाता है जहां लगता है कि शायद आप ही को answer नहीं आ रहा और बाकी सब तो फटा-फट options mark किये जा रहे हैं which is why वहाँ उस test center में बैठे हुए मैंने अपने लिए एक ऐसी चीज ढूंडी जो मैं आज आज आप सब के साथ भी share करना चाहती हूँ आप जाते ही उस चीज को notice करना ताकि एक ऐसा mindset बिल्डो जहां आप अपने आपको किसी से भी compare ना करो जब आप उस test center में उस seat पे बैठोगे आपके आज पास दो walls होंगी उसको आप blinders भी बोल सकते हो जैसे घोडे के लगे होते है ना कि आप इदर उदर नहीं देख सकते बिल्कुल same way आपके सामने वो blinders लगे होंगे ताकि लोग एक दूसरे की तरफ ना देख पाएं और cheat ना कर पाएं लेकिन उसको जिस तरह से मैंने use किया वो ये था कि I don't have to compare myself with anyone sitting left or right to me I will only and only focus on my work ऐसी ही एक similar चीज आपके साथ बहुत जल्द होने वाली है क्योंकि आने वाले दिनों में आप लोगों के mocks के marks सुनके disheartened होगे यह आपको लगेगा कोई तो बड़ी जल्दी question solve कर रहा है मेरे से क्यों नहीं हो रहा यह याद रखना कि आपको वहाँ test center में बैठे हुए भी ऐसे ही एक mindset की जरूरत है जहां you focus only on your own work अगर आप अभी वो mindset नहीं बना पारे तो तब कैसे बनाओगे So you need a mindset where you don't focus on anything else than your own work Third instance मेरे साथ तब हुआ जैसे ही मैंने exam स्टार्ट किया So जब मैंने exam स्टार्ट किया obviously पहला section VARC का था और मेरे बिल्कुल next जो person बैठा हुआ था वो RCs को out loud पढ़ रहा था यानि कई लोगों को आदत होती है ना वो VARC में बोल-बोल कर के reading passage को पढ़ते हैं अब उस situation में मेरे पास दो options थी या तुम्हें बवाल मचाती कि क्या है तुम्हें पता नहीं है क्या तुम्हें टेस्स देने आए हो बच्चे हो क्या या दूसरा option ये था कि मैं बहुत ही politely लेकिन फिर्मली उन्हें ये चीज़ बताती कि उनके ऐसे बोलने के कारद मेरी performance खराब हो रही है and he should not do it so I obviously opted for the second option मैंने politely लेकिन फिर्मली उन्हें बताया कि वो ऐसा ना करे क्योंकि otherwise मुझसे concentrate नहीं हो पाएगा and he did listen to it the reason I am sharing this with you is because as a potential manager आप में एक solution oriented approach होनी चाहिए no doubt आपके सामने ऐसी situations आएंगी जहां आप emotionally involved होना चाहोगे लेकिन you should always keep your calm and try understanding कि solution जादा important है या आपका emotion और ego समय जादा important है ऐसा ही एक similar solution oriented approach आपको आने वाले दिनों में भी use करना पड़ेगा जैसे जब मैं मौक लिख रही होती थी तो ममा mostly बीच में fruits लेके आजाते थे so I had to tell her कि ये मौक मुझे लगातार कुछ घंटे बैठ के देना होता है and I can't pause it in between जैसे टीवी देखते होगे तो शीर भी लाइक नपॉस कर दो movie लेकिन same चीज़ मौक में नहीं कर सकती and that is why I had to explain that to her similarly जब आप भी पढ़ने बैठोगे मौक टेस्स लेने बैठोगे बहुत सारी interruptions आ सकती है लेकिन उसको emotional approach के साथ नहीं solution oriented approach के साथ deal करना पता है मेरी job में जो मेरे manager थे he was the best example of using solution oriented approach rather than emotional approach वहाँ कोई भी situation होती थी ना कितनी भी adverse situation क्यों ना हो जाए he never got rude he never got emotionally involved he always thought of the solution so ये एक ऐसा mindset है जो आपको सिरफ उस तिन test center के time पे नहीं चाहिए आपकी job में भी चाहिए आपकी life में भी चाहिए so अभी से कोशिश करो solutions ढूंडो emotionally entangle मत हो the final lesson is about the situation जहां मैं DILR section के कारण quant section को mess up करने जारी थी so cat 2017 में DILR थोड़ा सा tricky आया था and मेरा DILR favorite section था so मेरे से कैसे नहीं हो रहा DILR question ये चीज का जो ego था वो बहुत जादा panic create कर रहा था और जैसे ही DILR section खतम हुआ वो panic सीधा transfer हुआ quant section में and उसकी वज़ा से quant में बहुत ही easy questions को भी मैं silly mistakes की वज़ा से गलत करके आई so इस पूरे scene से जो mindset का lesson आपको draw करना चाहिए वो ये कि you have to maintain your calm during the exam don't take any question any set personally अपनी ego को ना घर पे छोड़ के जाना जब exam देने जाओगे because otherwise ना वो एक question वो एक set वो एक section आपके पूरे exam को ruin करने की capacity रखता है so please इस इस का ध्यान रखना don't associate your identity with any question और any section हो सकता है आरसी में ऐसा topic आजाए जिसके आप fan हो कोई cricket पे topic आगया कोई spirituality पे topic आगया don't attach your identity with that topic it is just a question it is just a paper similarly D.I.L.R. हो सकता है आपका फेवरेट section हो आप 99 छोड़ो 100% टाइलर रहे हो हमेशा D.I.L.R. में that doesn't mean कि उस paper में भी आपको सारे questions आते ही होंगे कुछ questions skip करने के लिए ही बने होते हैं तो इसी चीज की आप आने वाले दिनों में practice करो जब आप mocks लोगे notice करो कि क्या कोई ऐसा topic क्या कोई ऐसा section या कोई ऐसी type है जिससे आप personally associate कर रहे हो अपने आपको don't do that because that's just an exam that's just a means to an end that is not the end itself so ये कुछ ऐसे perspectives हैं जो शायद आपको final exam को face करने के लिए एक strong mindset बना के देखे जाएं I hope they do thank you so much for watching this guys कि लेखे तो